आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology Doubts का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत Video सोल्यूशन पाओ। Download now.
हेलो दोस्तों, हमें यहाँ प्रश्न में बोला गया कि एक दुकानदार बराबर मूल्यों पर दो टी.वी सेट बेचता है। यदि एक पर उसे 20% का लाभ हुआ तथा दूसरे पर 20% की हानि हुई तो इनमें से कौन सा कथन सत्य है हमें बताना है। पहला विकल्प ये बोला गया है कि the shopkeeper makes no let no net gain और प्रॉफिट, मतलब ये बोल रहा है कि ना लाभ हुआ है और ना ही हानि हुई है। ठीक है, दूसरे विकल्प में बोला है the shopkeeper losses by two percent, मतलब दो प्रतिशत की कुल हानि हुई है, है ना। इसमें बोला गया the shopkeeper gains by four percent, तो इसमें बोला है दो प्रतिशत लाभ हुआ है और इसमें the shopkeeper losses by four percent, तो चार प्रतिशत की हानि हुई है, है ना। ये बोला गया है इन चारों विकल्पों में। तो चलिए देखते हैं। तो मान लेते हैं, माना दोनों टी.वी सेट का विक्रय मूल्य, विक्रय मूल्य एक्स रुपए है। ठीक है, क्या है, एक्स है। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे कुल विक्रय मूल्य कितना आ गया, विक्रय मूल्य बराबर आ गया दो एक्स, क्योंकि दो टीवी हैं तो दोनों का विक्रय मूल्य बराबर आ गया दो एक्स। अब हम देखिए क्रय मूल्य निकालेंगे इनका, तो पहले निकाल लेते हैं लाभ वाले का। तो यहाँ पे बीस प्रतिशत लाभ वाली टीवी का क्रय मूल्य ये हो जाएगा, देखिए सौ गुणित विक्रय मूल्य बटे सौ धन लाभ प्रतिशत। ठीक है, ये सूत्र है। तो यहाँ पे आ जाएगा सौ गुणित एक्स बटे लाभ प्रतिशत कितना है, बीस प्रतिशत का है, तो ये हो जाएगा सौ धन बीस, ये आ गया सौ एक्स बटे एक सौ बीस, शून्य शून्य कट गया तो और, और क्या दो से कटेगा तो पाँच, ये छः, पाँच एक्स बटे छः, ये आ गया पहले टीवी का क्रय मूल्य, है ना। अब बीस प्रतिशत हानि वाली टीवी का क्रय मूल्य ये हो जाएगा सौ गुणित विक्रय मूल्य बटे सौ माइनस हानि प्रतिशत। ठीक है, तो ये हो जाएगा सौ गुणित एक्स, विक्रय मूल्य तो एक्स है, और ये हो जाएगा सौ माइनस बीस, तो यहाँ पे आ गया सौ एक्स बटे अस्सी, तो यहाँ शून्य शून्य कट गया, फिर दो से कटेगा तो ये पाँच, दो चौक आठ, तो आ गया पाँच एक्स बटे चार। अतः कुल क्रय मूल्य कितना आ जाएगा, कुल क्रय मूल्य ये हो जाएगा, देखिए यहाँ पे कितना है पाँच एक्स बटे छः, यहाँ पे आए पाँच एक्स बटे चार तो पाँच एक्स बटे छः धन पाँच एक्स बटे चार तो इनका लासा कितना आ जाएगा? ये हो जाएगा बारह, ठीक है? तो छः दूनी बारह तो पाँच दूनी दस एक्स, और यहाँ चार तिया बारह, पाँच तिया पंद्रह एक्स तो ये आ गया पच्चीस एक्स बटे बारह, ये कुल विक्रय मूल्य हो गया, है ना? अब हमें क्या देखना है, चूँकि हमारा कुल क्रय मूल्य कितना है, पच्चीस एक्स बटे बारह है, जो कि अधिक है कुल विक्रय मूल्य से, है ना? कुल विक्रय मूल्य कितना है, दो एक्स। ये देखिए बारह दूनी चौबीस होता है, लेकिन ये पच्चीस है, मतलब ये दो से ज़्यादा है, है ना? तो दो एक्स से ये ज़्यादा है, तो यहाँ पे हमें हानि हो रही है, अतः हानि हो रही है। अब हानि का प्रतिशत ज्ञात कर लेते हैं। हानि का प्रतिशत ये हो जाएगा हानि बटे क्रय मूल्य गुणित सौ। तो हानि कितनी हो रही है देखिए, हानि हो रही है पच्चीस एक्स बटे बारह में से हम घटा देंगे दो एक्स को, ठीक। और क्रय मूल्य कितना है, क्रय मूल्य पच्चीस एक्स बटे बारह है, गुणित सौ कर दिए, तो यहाँ पे बारह दूनी चौबीस हो जाएगा, इनका लासा बारह, फिर ये पच्चीस एक्स माइनस चौबीस एक्स हो गया, और नीचे में क्या है पच्चीस एक्स बटे बारह, तो बारह बारह कट गए, यहाँ गुणित सौ है तो पच्चीस में चौबीस गया, एक्स बचा, ठीक है, और नीचे क्या बचा पच्चीस एक्स गुणित सौ, एक्स और एक्स भी कट गए, पच्चीस चौक सौ, तो आगे अपने पास चार प्रतिशत, तो चार प्रतिशत की हमें क्या होती है, हानि होती है। तो सही विकल्प कौन सा हो जाएगा, देखिए सही विकल्प हमारा हो जाएगा विकल्प डी। आशा करता हूँ आप समझ गए होंगे दोस्तों, धन्यवाद।
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।